कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। ये मैंने कुर्ती की स्टिचिंग की हुई है और आप देख सकते हैं इसकी जो, इसका मेज़रमेंट जो है देखिए तैयार जो है थर्टी एट आ रहा है और यहाँ पर पीछे बैक में थोड़ा सा ही बड़ा है। और मुझे इसमें जो है कितना चाहिए, मुझे फोर्टी टू चाहिए इसका लेंथ कितनी चाहिए, फोर्टी टू। और ऐसा कोई इसमें साधन भी नहीं है, देखिए इसमें यहाँ पर पूरा पूरा ही है कपड़ा, मैं इसमें कुछ और लगा सकूँ, इसमें ज्वाइंट लेस कोई भी अच्छी नहीं लगी क्योंकि ये सिंपल कुर्ती आप देख सकते हैं इसमें सिर्फ गले में है बॉर्डर और फिर यहाँ पर है। तो अब मैं किस तरह से कुर्ती की लेंथ बढ़ाऊंगी बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको बताऊंगी, जिससे इसकी लुक भी अच्छी आएगी और ऐसा भी बिल्कुल पता नहीं लगेगा कि हमने इसमें कपड़ा ऐड किया हुआ है। आप देख सकते हैं ये जो सलवार है सेम इसी कलर की है, ऑल ओवर है ये सूट। और मैंने जो इसमें से जो है जैसे इसमें जो बेल्ट में और कपड़ा ऐड किया है, क्योंकि मैंने सलवार भी इसमें पटियाली बनाई हुई है, तो इसमें मैंने देखिए इसी कलर का मिलता जुलता कपड़ा बेल्ट में ऐड किया हुआ है। और बेल्ट में से ये कपड़ा बचाया हुआ है जिसकी चौड़ाई में आप देख सकते हैं आठ इंच इस तरह से है इसकी चौड़ाई, और लंबाई में ये जो है ये लंबाई में थर्टी वन है। अब मैंने इस तरह से मेरे पास दो पीस है, मैंने इस ऐसे काटे हुए, ओके। मैंने किस तरह से लगाना है आपको भी बताती हूँ। ये देखिए सबसे पहले हमने फ्रंट में लगा लेना है और कुर्ती को उल्टा कर लेना है ताकि हमारा मेज़रमेंट बिल्कुल सही आए। इस तरह से इसको उल्टा कर दिया और जो इसका फ्रंट है सबसे पहले फ्रंट में कपड़ा ऐड करना है हमने। इस तरह से कपड़े को ले लिया और इसे जो है डबल लहर में लेना है हमने। किस तरह से लेना है ये देखिए, जैसे उल्टे सीधे का ध्यान रखना है, ये इसकी सीधी साइड है तो इस तरह से हमने इसे डबल लहर में इस तरह से ले लेना। इससे क्या होगा, चार इंच कपड़ा हमारा नीचे को बढ़ रहा है और इससे इसकी लुक भी अच्छी आएगी। आप देखते हैं कई बार हमारे पास सूट होते हैं रेडीमेड, उनमें ऑलरेडी ही ऐसे लगा हुआ होता है। तो इस तरह से हमने इसके नीचे देखिए यहाँ से ऊपर से सिलाई डालनी है और ये लेस हमने इस तरह से आगे से इस तरह से हमारा ये एक डिज़ाइन बन गया। इससे हमारा इसका देखिए इसमें चार इंच नीचे को बढ़ भी गया और ये डिज़ाइन भी बन गया हमारा। इस तरह से हमने इन्हें इसे डबल ले लिया है और इसके ऊपर से बिल्कुल आराम से हमने इसमें सिलाई डाल लेनी है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमने पूरे में इसमें कपड़ा ऐड कर दिया है। और ये देखिए इस तरह से आप चाहे तो इसमें एक और सिलाई डाल सकते हैं। मैंने एक ही जीरो पॉइंट बिल्कुल छोटी सिलाई डाली हुई है। अब बैक का देखेंगे आप इस तरह से इसका मेज़रमेंट, तो हमारा ये बहुत बढ़ गया ये देखिए। अब हमने इसमें किस तरह से, अब हम इस तरह से तो इसमें बैक में नहीं लगा सकते, तो हमने क्या करना है, पहले तो हमारा दोनों साइड से एक बराबर होना चाहिए। अब हमने जो ये हमारे पास कपड़ा है इसे हमने इसमें भी ऐड करना है। तो किस तरह से ऐड करना है, ये देखिए, ये हमारी सीधी साइड है और ये हमारी उल्टी साइड है। तो हमने यहाँ से जो ये हमारी उल्टी साइड है, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ से हमने ये कपड़ा जो है, ये देखिए जैसे सीधा, ये उल्टी साइड है और कपड़े को हमने सीधा रखा है। ये देखिए यहाँ को, ये वाली साइड सीधी ली है इस तरह से और इसके ऊपर से हमने एक सिलाई डाल देनी है। इस तरह से इसमें पूरे में हमने अच्छे से सिलाई डाल देनी है। पूरे में हमने इसमें अब सिलाई डाल दी है। कुर्ती को हमने ये देखिए इस तरह से रख दिया है और इसमें ये देखिए नीचे मेज़रमेंट आप देख सकते हैं इतना बड़ा हुआ है। तो हम किस तरह से बढ़ाएंगे, ये देखिए उल्टी साइड अंदर को चले जाएगी। तो हमने क्या करना है, जितना हमें चाहिए उतना हमने इस तरह से लेना है। दोनों साइड मैंने यहाँ पर कट लगा दिए हैं, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी जितना मुझे चाहिए। और इसे हमने जितना हमारे पास एक्स्ट्रा है इसे हमने इस तरह से अंदर को इस तरह से हमने इसे फोल्ड कर देना है। इस तरह से फोल्ड किया और अब सीधी साइड हम इस तरह से इसे सीधी ला देंगे। इस तरह से, इस तरह से हमने सीधा ला दिया इसे। ये देखिए इतना हमारे पास इसमें हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लगाया है। अब हमने इसमें क्या करना है, इन दोनों पार्टों को, जैसे साइड के दोनों पार्ट है, ये वाला और ये वाला, यहाँ पर तो हमने कट लगाया हुआ है दोनों साइड से। अब यहाँ पर भी हमने जितना इसे फोल्ड करना है वहाँ पर भी हमने इसमें हल्का सा इस तरह से कट डाल देना है। इससे क्या होगा, अब हमने जितना अंदर को कपड़ा लेना है दोनों साइड से, यहाँ से इसे यहाँ से भी फोल्ड कर देना है इस तरह से, और दूसरे सिरे में भी यहाँ पर जितना हमें चाहिए उतना ये देखिए कट डालकर हमने इसमें इस तरह से फोल्ड करके इसके ऊपर से भी हमने इस तरह से सिलाई डाल देनी है।
इस तरह से आप देख सकते हैं सूट के ही कपड़े से हमने जो है ये देखिए इसमें कुर्ती का मेज़रमेंट बढ़ा दिया है और इसमें बिल्कुल भी ये ऑड नहीं लग रहा है। बैक में हमने आपको मैंने बताया, बैक में मैंने दूसरी तरह से सिलाई डाली है, जैसे यहाँ से, जैसे एक सीधा और एक उल्टा रखकर, और फिर बाद में सीधी साइड से इसके ऊपर से सिलाई डाली है। आप चाहे तो इसके अंदर एक लेस भी लगा सकते हैं, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई कुछ ताम झाम नहीं लगा हुआ है, तो मैं इसमें भी सिंपल ही रखूँगी। तो मैंने इसे सिंपल तरीके से इसे ऐड किया है। तो आप देख सकते हैं ये कुर्ती बहुत छोटी थी, थर्टी एट बहुत कम होता है फोर्टी टू के अबव, तो फोर्टी टू हमने इसकी लेंथ बढ़ा दी। यहाँ से गला भी इसमें बहुत डीप था, तो हमने हल्का हल्का जो आधा आधा इंच एक्स्ट्रा जो है सारे से लिया हुआ है इसमें, ताकि इसकी लुक भी बनी रहे और ये कपड़ा और भी ना लगे। ये देखिए कितनी सुंदर इसकी लुक आ गई है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.